Hello everyone, welcome to Manoeuvre Education. On this video we are going to discuss about the MBA GK and Current Affair 2025. So जो लोग भी प्रिपरेशन कर रहे हैं MBA एग्जामिनेशन के लिए, उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट सेशन है ये जीके और करंट अफेयर से related. So business GK mostly जो है इसमें डिस्कस हम करेंगे और जहां से जिस तरह के क्वेश्चंस आपके एग्जामिनेशन में आते हैं। So this is the part 12 of this video and we have included the important question from the tenth of August to seventeenth of August for all the MBA examination which include GK and current affair session. So let's start this session. Before that, these are our social media platform, that is Instagram, Facebook, Telegram, WhatsApp. You can join these platform. Here you will get the important video update as well as the important PDF regarding your examinations. Uh, ये जो स्लाइड है आपको पीडीएफ फॉर्मेट में आपको जो है इस चैनल पे, टेलीग्राम और व्हाट्सएप पे मिल जाएगा। You can subscribe this YouTube channel Manoeuvre MBA entrance examination. यहाँ पर डेली अपडेट, इंपॉर्टेंट वीडियोस, आपके एग्जामिनेशन एडमिट कार्ड, सारे एंट्रेंस एग्जामिनेशन के पैटर्न, सारे इससे रिलेटेड जो है आपको वीडियोस मिलेंगे और साथ साथ यहाँ पे इसी तरह की इंपॉर्टेंट नॉलेजेबल वीडियो जो है अपलोड रेगुलर किया जाता है। तो इसको आप सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर कर दीजिएगा और कोई क्वेरी हो तो आप इसके कॉमेंट सेक्शन में यहाँ पर पूछ सकते हैं। If you want to do self-study program, if you want to avail self-study program and do your study in a synchronous way, systematic way, then you can visit our center, offline center, that is Vasai, Thane, Dadar, Borivali, Andheri, or on pan India level you can call on this number for online classes. यहाँ पर आप कॉल कर सकते हैं। You can avail the demo classes each and every center as well as online. तो यहाँ पर जो आपको सेल्फ स्टडी प्रोग्राम के लिए सारे इन्फॉर्मेशन MBA के लिए आपको मिल जाएगा। So let's start our GK session, that is the The first question, current affairs related. India and which country have signed an agreement to launch unified payment interface? तो यूपीआई सिस्टम जो है इंडिया ने किस कंट्री में जो है लॉन्च करना के लिए जो है ये एग्रीमेंट साइन किया है, किस कंट्री के साथ जो है ये एग्रीमेंट साइन हुआ है। ये बहुत इंपॉर्टेंट एग्रीमेंट है इंडिया के लिए भी और साथ साथ उस कंट्री के लिए भी जहां जिसके साथ इंडिया ने ये साइन किया है। इससे जो है आपको जो पैसे वगैरह, जो करेंसी का जो एक्सचेंज होता है वो करने की पब्लिक को जो है सहूलत हो जाएगा, ज़्यादा जो है बेनिफिट हो जाएगा। तो Maldives, Mauritius, China, Iran, and the correct answer is Maldives. So India and Maldives have signed a memorandum of understanding to launch the unified payment interface UPI जो है लॉन्च करेगी। अब आपको जो है बाहर की करेंसी या मालदीवियन करेंसी जो है आपको लेके जाने की ज़रूरत नहीं है, आप वहाँ पर यूपीआई सिस्टम के थ्रू जो है पेमेंट कर सकते हो। टूरिज्म को बूस्टअप मिलेगा। इंडिया का रिलेशन भी अभी थोड़ा ख़राब था मालदीव से, तो रिलेशन भी जो है अच्छा होगा और साथ साथ जो है चाइना का डोमिनेंस जो है मालदीव्स पे वो भी थोड़ा कम होने की चांसेस रहेगी। तो ये इंडिया के लिए एक अच्छा जो है आपको न्यूज़ है, एक अच्छा एग्रीमेंट है जो दोनों कंट्री के लिए अच्छा, लेकिन इंडिया के लिए खास करके और भी अच्छा है। Now move on to the next question. Pradhan Mantri Awas Yojana Urban PMAYU 2.0 scheme has been launched for how many years? तो ये जो है प्रधानमंत्री आवास योजना अर्बन जो अर्बन जो है 2.0 वो कितने साल के लिए लॉन्च किया गया है? For how many years? 1 year, 2 years, 3, 5 years, 8 years. And the correct answer is 5 years.
So the central government has approved the Pradhan Mantri Awas Yojana Urban PMAYU 2.0 scheme. और इसमें क्या किया जाएगा, इसमें जो है जो अर्बन एरियाज में पुअर हैं, जो मिडिल क्लास लोग हैं, उनको जो है आपको जो है हाउस प्रोवाइड किया जाएगा ये प्रधानमंत्री आवास योजना अर्बन के through. And the scheme envisage an investment of R S ten lakh crore जो है इसमें इन्वेस्ट करेंगे और इससे जो है वहाँ जो है जो भी जो रह रहे हैं अर्बन एरियाज में पुअर, उनको काफ़ी हेल्पफुल है, काफ़ी बेनिफिट जो है आप इससे ले सकते हो प्रधानमंत्री आवास योजना से। Now move on to the next question. Who has become the first women CEO of DBS Bank? This is VVI question, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। डीबीएस बैंक जो कि सिंगापुर बेस्ड बैंक है और इसके फर्स्ट वीमेन सीईओ कौन बन गई हैं? So that is very very important. Pramila Malik, Tan Shu Shan, Geetika Kaul, Geeta Rana. And the correct answer is Tan Shu Shan. So Tan Shu Shan become first female CEO of DBS Bank and DBS Bank is a multinational banking company of Singapore. तो ये सिंगापुर बेस्ड कंपनी है डीबीएस बैंक और यहाँ की पहली जो है वीमेन सीईओ बन गई हैं तान शू शैन। तो ये चीज याद रखेंगे। Now move on to the next question. Syed Rafat Ahmad has become the new Chief Justice of which country? तो सैयद रफत अहमद जो है अभी किस कंट्री के चीफ जस्टिस बन गए हैं? तो ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि अभी काफी न्यूज में है ये country. Pakistan, Sri Lanka, Bangladesh, Nepal. And the correct answer is Bangladesh. So Syed Rafat Ahmad will be the new Chief Justice of Bangladesh. और इससे पहले जो चीफ जस्टिस थे वो कौन थे? चीफ जस्टिस ओबैदुल जो है वो थे, जिनको रिजाइन करना पड़ा आफ्टर the protest. Student जो है प्रोटेस्ट कर रहे थे रिजर्वेशन सिस्टम के against and the Prime Minister of Bangladesh Sheikh Hasina has to resign and she fled to India. तो इंडिया में अभी जो है वो हैं और जो है वहाँ इंटरिम गवर्नमेंट फॉर्म हो गई है। इंटरिम गवर्नमेंट के हेड कौन बने हैं? That is Muhammad Yunus became the head of the interim government. He is a Nobel laureate, Nobel Peace Prize जो है इनको मिल चुका है और यही जो है हेड बने हैं। तो ये जो है आप याद रखेंगे। इंडिया के चीफ जस्टिस कौन है? D Y Chandrachud is the current Chief Justice of India. वहां के जो आर्मी के चीफ हैं वो हैं वक्कारुज्जमा, जिन्होंने जो है गवर्नमेंट को ओवरथ्रो किया, नई गवर्नमेंट जो है फॉर्म करने में हेल्प की। तो ये चीज याद रखेंगे। Now move on to the next question. Who has become the cabinet secretary of the union government? This is also very important question regarding the appointment. Cabinet secretary का रैंक सबसे हाईएस्ट होता है, पीएम के पीएम के एडवाइजर होते हैं, सारे जो आपको सर्विसेज हैं उनके जो है हेड होते हैं। तो Pradeep Singh Kharola, TV Somanathan, Upendra Dwivedi, Rakesh Ranjan. And the correct answer is TV Somanathan. So senior Tamil Nadu cadre IAS officer TV Somanathan has been appointed as the cabinet secretary and he will replace Rajiv Gauba जो है इनसे पहले कैबिनेट सेक्रेटरी थे और ये आप बन गए हैं टीवी सोमनाथन। यहाँ पे एक नाम देखेंगे that is Upendra Dwivedi. Upendra Dwivedi का भी अभी अपॉइंटमेंट हुआ है, became the army chief. Army के चीफ जो हैं वो बन गए हैं उपेंद्र द्विवेदी।
Now move on to the next question, which institute rank first in the NIRF overall ranking 2024? So NIRF की रैंकिंग जो है वो रिलीज की गई है और उसमें ओवरऑल में जो है सबसे 2024 में सबसे जो फर्स्ट रैंक पे कौन है, National Institute for Ranking and Framework, ये जो है इंपॉर्टेंट बॉडी है। और इससे क्या पता चलता है, इससे हमें यूनिवर्सिटीज़, कॉलेजेस और जो है टेक्नोलॉजिकल इंस्टीट्यूट, इन सब के बारे में ये पता चलता है कि कौन सा किसका परफॉर्मेंस बेटर है, कहाँ से जो है ये आपको इन्वेंशंस वगैरह हो रहे हैं, कहाँ पे जॉब ज़्यादा क्रिएट हो रहा है, किसका इंफ्रास्ट्रक्चर बेटर है, ये सारी चीज़ें। और जिससे क्या होगा कि हमें हेल्प होगा गार्जियन को, स्टूडेंट को एडमिशन लेने में, वो कहाँ जो है प्रेफर करेंगे, कौन सा इंस्टीट्यूशन ज़्यादा अच्छा है उसके लिए। So IIT Bombay, IIT Madras, IIT Kanpur, IIT Kharagpur. And the correct answer is IIT Madras. So the ranking of higher educational institution is being released every year by the Ministry of Education since 2015 से ये रैंकिंग रिलीज की जाती है। और धर्मेंद्र प्रधान जो है इसके अभी जो है हमारे एजुकेशन मिनिस्टर कौन है, धर्मेंद्र प्रधान है, और ये रैंकिंग रिलीज की गई है। ओवरऑल रैंकिंग में आईआईटी मद्रास है। अगर यूनिवर्सिटी की बात करें तो आईआईएससी बेंगलुरु जो है that is the number 1 position. अगर आप कॉलेजेस की बात करते हैं तो वो जो है आपको बीएचयू जो है कॉलेजेस में आपको मिल जाएगा, हिंदू कॉलेज जो है वो जो है वो सबसे नंबर 1 पे है। नेक्स्ट जो है क्वेश्चन वो है who has become the chief coach of junior men's hockey team. This is very very important question, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अभी हमारे जूनियर मेंस हॉकी टीम के कोच कौन बन गए, बहुत इंपॉर्टेंट नाम है इसलिए इंपॉर्टेंट है। Manolo Marquez, P R Sreejesh, Vasile Siribi, Gautam Gambhir. And the correct answer is PR Sreejesh. So Hockey India has announced that PR Sreejesh will take over as the new coach of the junior men's hockey team. अब PR Sreejesh कौन है, इनके बारे में थोड़ा जो है इंफॉर्मेशन हम लोग देख लेते हैं। So he was the goalkeeper of Indian hockey team और इंडियन हॉकी टीम जो है इस बार जो है क्या जीती है, ब्रॉन्ज मेडल जो है ओलंपिक में जीती है बाय डिफीटिंग स्पेन। स्पेन को हराकर इसने ब्रॉन्ज मेडल जीता है। उसके बाद ही इन्होंने अनाउंस कर दिया था कि वो रिटायर हो रहे हैं और इन्होंने रिटायरमेंट ले लिया है। इंडियन हॉकी टीम से जो है ये रिटायर हो गए हैं पीआर श्रीजेश। और उसके बाद इनको अपॉइंट किया गया है क्या कोच, किसका, जूनियर मेंस हॉकी टीम का कोच अपॉइंट किया गया। इंडिया ने टोटल इस बार ओलंपिक में 6 मेडल जीता था, ये याद रखिएगा, 6 मेडल, जिसमें से एक सिल्वर जो है वो नीरज चोपड़ा ने जीता था। यहाँ पे गौतम गंभीर, गौतम गंभीर जो है अभी बन गए हैं क्रिकेट टीम के कोच, हेड कोच, और मैनोलो मार्केज जो है ये फुटबॉल टीम के, इंडियन फुटबॉल टीम के हेड कोच बन गए हैं। Now move on to the next question, which state government has approved the Wainganga Nalganga river linking project? तो वैनगंगा नालगंगा रिवर लिंकिंग प्रोजेक्ट जो है ये ड्राउट का कुछ एरिया है इस स्टेट में, जिसको सॉल्व करने के लिए ड्राउट वाटर के प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए जो है ये वाटर लिंकिंग जो है रिवर लिंकिंग प्रोजेक्ट शुरू किया गया है, ताकि जिस एरिया में पानी नहीं है, वाटर की कमी है, वहाँ जो है वाटर जो है अवेलेबल कराया जा सके। So Madhya Pradesh, Chhattisgarh, Rajasthan, Maharashtra and the correct answer is Maharashtra. So recently the Wainganga Nalganga river linking project has been approved by the government of Maharashtra. और ये जो वैनगंगा है वो किसकी ट्रिब्यूटरी है? गोदावरी की ट्रिब्यूटरी है। Godavari is the longest river of South India, इसको कहा भी जाता है Ganga of the south. So दक्षिण गंगा के नाम से ये फेमस भी है गोदावरी। और ये जो है आपको विदर्भा रीजन जो है महाराष्ट्र का, उसकी तरफ जो है ये लिंकिंग प्रोजेक्ट जो है वो काम करेगी, जहां वाटर का जो है अवेलेबिलिटी कराया जाएगा। Now move on to the next question, when is World Elephant Day 2024 observed? So elephant जो है बहुत इंपॉर्टेंट एनिमल है और इसको लेकर जो है कंजर्वेशन को लेकर, प्रोटेक्शन को लेकर जो है इसके, अ, वर्ल्ड एलिफेंट डे हर साल जो है ऑब्जर्व किया जाता है। और ये किस दिन किया जाता है? Seventh of August, tenth of August, ninth of August, twelfth of August and the correct answer is twelfth of August. So since 2012 August 12 is celebrated as World Elephant Day across the world to protect and conserve the elephant. अगर इसकी इस बार की थीम देखें 2024 में थीम क्या थी? Conveying prehistoric beauty, religious relevance and environmental significance. ये बहुत इंपॉर्टेंट है हमारे एनवायरमेंटल सिग्निफिकेंस के लिए, सस्टेनेबल डेवलपमेंट के लिए। वाइल्ड लाइफ जो है बहुत इंपॉर्टेंट होता है और एलिफेंट का बहुत बड़ा रोल है हमारे वाइल्ड लाइफ में, तो उसी के जो है प्रोटेक्शन के लिए ये दिन जो है हम लोग ऑब्जर्व करते हैं। Now move on to the next question. Monal satellite is a satellite of which country and New Space India Limited will assist in its launch? Basically ये क्वेश्चन ये है कि मुनल सैटेलाइट जो है किस कंट्री का सैटेलाइट है जिसको इंडिया असिस्ट करेगा लॉन्च करने में? Bhutan, Nepal, Bangladesh, Sri Lanka and the correct answer is Nepal. So Monal satellite has been developed by Nepal Academy of Science and Technology NUST in Nepal. और ये जो है ये सैटेलाइट का काम क्या है? तो डेटाबेस क्रिएट करेगा किस चीज का? That is vegetation density on the surface of the earth. तो अर्थ के सरफेस में कहाँ कितना वेजिटेशन है उसके बारे में ये पता लगाएगा, किस एरिया में ज़्यादा वेजिटेशन है, किसमें कम है। तो ये जो है ये सैटेलाइट जो है वर्क करेगा। इंडिया की बात करें तो इंडिया का जो रिसर्च स्पेस है, स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन, उसका नाम पूरा क्या है? तो Indian Space Research Organisation ISRO, and that was founded on fifteenth of August 1969 and the first chief of this ISRO was Vikram Sarabhai. अभी जो करंट चीफ है वो कौन है? S Somanath is the current chief of ISRO. ISRO ने पिछले साल लॉन्च किया था Chandrayaan 3, that was launched on fourteen of July 2023 and this Chandrayaan 3 landed on moon on 23rd of August 2023. India became the fourth country to do so and first country to land on the south pole of the moon. और इसी दिन को हम लोग सेलिब्रेट करते हैं, नेशनल स्पेस डे के तौर पे जो है हम लोग सेलिब्रेट करने लगे हैं। तो ये कुछ चीज़ें हैं इंपॉर्टेंट स्टैटिक और करंट अफेयर से रिलेटेड, तो उसको याद रखेंगे।
Now move on to the next question. Where is the 10th edition of Mitra Shakti military exercise being held? तो ये मिलिट्री एक्सरसाइज जो है वो हम क्यों कंडक्ट करते हैं? हम इसलिए कंडक्ट करते हैं कभी अनफोर्सीन सिचुएशन आ जाए, किसी तरह का कैलेमिटी आ जाए, किसी तरह का जो अटैक हो जाए, उसमें जो अगर इन दो कंट्री को, किसी भी दो कंट्री को अगर वर्क करना पड़े साथ में कोऑर्डिनेट होकर, तो किस तरह से हम coordination at a time develop कर पाएंगे, किस तरह से उनके इक्विपमेंट को हम जान पाएंगे कि उनका इक्विपमेंट कैसे वर्क करता है या मेरे हमारे इक्विपमेंट को वो जान पाएंगे। इसलिए हम लोग रेगुलर जो है डिफरेंट डिफरेंट कंट्री से डिफरेंट डिफरेंट एक्सरसाइज करते हैं और उससे क्वेश्चंस आपके एग्जामिनेशन में आते रहते हैं। So this is the 10th edition of Mitra Shakti exercise and conducted between India and which country? Sri Lanka, Maldives, Bangladesh, Mauritius. And the correct answer is Sri Lanka. So the Mitra Shakti military exercise between the India, Indian Army and the Sri Lankan Army has begun at Sri Lanka Army Training School, Maduru Oya में जो है ये आपको, आ, स्टार्ट हुआ है। मित्र शक्ति जो है श्रीलंका में कंडक्ट किया गया है। Now move on to the next question, which has become the first state to provide cash to girls student to buy sanitary napkins. तो सैनिटरी नैपकिन्स के लिए कौन ऐसा स्टेट जो है पहला स्टेट बन गया है जो पैसे देगा, कैश देगा, और क्या है कि आप सैनिटरी नैपकिन जो है गर्ल्स को जो मेंस्ट्रुअल साइकिल पीरियड के टाइम में जो है वो सैनिटरी नैपकिन्स आप यूज़ करने के लिए पैसे दिया जाएगा कि आप खरीद सकते हैं। Sikkim, Madhya Pradesh, Bihar, Andhra Pradesh. And the correct answer is Madhya Pradesh. So Madhya Pradesh has thus become the first state to provide cash to girls student to buy sanitary napkin. और ये बेनिफिट किनको मिलेगा? The girls between class 7 to 12th are eligible for the benefit. जो 7 से लेकर 12th class में है उनको ये दिया जाएगा। 300 रुपीज़ जो है पर ईयर जो है ये आपको मिलेगा उस गर्ल्स को, इसके लिए सैनिटरी नैपकिन जो है दिया जाएगा। अभी अभी हमने न्यूज़ देखा था, that is recent news है कि सिक्किम वहाँ जो हाई कोर्ट है वहाँ जो है मेंस्ट्रुअल लीव देने वाला पहला हाई कोर्ट बन गया है। Now move on to the next question. According to the Ministry of Statistics and Program Report, what could be the population of India in 2036? तो Ministry of Statistics and Programme Report के अकॉर्डिंग इंडिया की पॉपुलेशन 2036 तक कितनी हो जाएगी, कितनी बढ़ जाएगी? ये 2011 के सेंसस के अकॉर्डिंग इंडिया की जो पॉपुलेशन थी 120 करोड़ के अप्रॉक्स थी, और अब जो है बढ़ के कितना हो जाएगी 2036 में? 152.2 करोड़, 172.2 करोड़, 192.2 करोड़, 182.2 करोड़। And the correct answer is 152.2 crore. So the Ministry of Statistics and Program has released a report stating that the population of India could be up to 15.2 million in the year 2036 में इतना बढ़ सकता है। और इंडिया की सेक्स रेशियो की बात करें तो जो 2011 के सेंसस के अकॉर्डिंग 943 है, जो कि बढ़ के कितना हो जाएगा 952। सेक्स रेशियो क्या होता है? Number of females per thousand male, तो इतना जो है वो होने की चांसेस हैं।
Now move on to the next question, which Independence Day of India has been celebrated in 2024? कौन सा इंडिपेंडेंस डे था इस बार जो हमने सेलिब्रेट किया? 75th, 76th, 78th, 73rd. And the correct answer is 78th. So India got independence from the British rule on 15th of August 1947. We know that India and Pakistan, two dominions were created by Mountbatten Plan, and the theme of this Independence Day was Developed India. ये जो है थीम रखा गया था and our Prime Minister Narendra Modi has given a speech from the Red Fort, and this was the 11th speech of the Prime Minister. The first Prime Minister of India was Jawaharlal Nehru, जो है वो फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर थे। ये कैमा एनिवर्सरी था, that is the 77th anniversary था, तो ये भी चीज याद रखिएगा। Now move on to the next question, which ministry has launched the Flood Watch 2.0 app? This is important. ये फ्लड वॉच 2.0, फ्लड का प्रॉब्लम हम लोग देख रहे हैं इंडिया में कंटिन्यूअसली जो है, आ, कहीं भी अगर वाटर भी ये होता है, क्या नाम है, ज़्यादा रेन हो जाता है तो क्या होता है, वाटर लॉगिंग हो जाती है, फ्लड आ जाता है डिफरेंट एरियाज में, खास करके आप गाँव को छोड़ के अर्बन एरियाज में भी बहुत सारे अर्बन फ्लड आते हैं। तो उसके लिए 2.0 ऐप लॉन्च किया गया फ्लड वॉच, जो पहले से फोरकास्ट करेगी कि कहाँ जो है फ्लड आ सकता है, किस तरह का सिचुएशन हो सकता है, तो हमें पहले से ही तैयार रहेंगे और वहाँ पर जो कम से कम जो है, आ, मिनिमम जो है डिस्ट्रक्शन वगैरह होगा। तो ये जो है लॉन्च किया गया, that is flood watch India 2.0 app. Ministry of Jal Shakti, Home Ministry, Ministry of Culture, Ministry of External Affair, and the correct answer is Ministry of Jal Shakti. So ये जो है आपको ऑब्जेक्टिव इसका क्या था, to improve flood forecasting and flood management system in the country, इसको इंप्रूव करने के लिए ये ऐप लॉन्च किया गया है। Now move on to the next question, WHO has declared which disease a global health emergency? तो ये इंपॉर्टेंट है। अभी WHO ने, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने ग्लोबल हेल्थ इमरजेंसी जो है वो डिक्लेयर किया है, किस डिजीज को किया है? Mpox, Chandipur virus, Ebola virus, lumpy virus. And the correct answer is mpox, that is monkey pox. यहाँ पे क्या होता है, आपको जो है, आम, जो बॉडी में रैशेज आ जाते हैं, आपको जो है से क्या नाम है, मिजल्स आ जाते हैं, और ये जो है जोनोटिक डिजीज है, ये आपको जानवर से इंसानों में फैलता है, अदर एंड कंटेक्ट के थ्रू भी आपको जो है इंसान से इंसान के कंटेक्ट के थ्रू जिस तरह से कोविड फैलता था उसी तरह से ये कम्युनिकेट होता है। वायरल डिजीज मोस्टली क्या है, that is a communicable disease, और वायरस को जो है एक होस्ट चाहिए, ऐसे जो है वायरस जो है वो सर्वाइव नहीं करता, वो किसी होस्ट में ही सर्वाइव करता है। तो एमपॉक्स जो है आपको कॉन्गो से जो है ये आउटब्रेक हुआ है, डब्ल्यू एच ओ ने इसे इमरजेंसी डिक्लेयर कर दिया है। डब्ल्यू एच ओ की बात करें, it was founded on seventh of April 1948 में जो है इसका एस्टैब्लिशमेंट हुआ था, इसीलिए इस दिन को जो है सेवेंथ ऑफ अप्रैल को हम लोग क्या करते हैं, that is World Health Day. अभी इसके जो है चेयरमैन कौन है, प्रेसिडेंट कौन है, Tedros Adhanom is the current president of W H O. Now move on to the next question. President Draupadi Murmu has announced to confer how many gallantry awards on the eve of the 78th Independence Day? तो 78th Independence Day को द्रौपदी मुर्मू जी जो हमारी प्रेसिडेंट है उन्होंने कितना गैलेंट्री अवार्ड का अनाउंसमेंट किया है? 303, 103, 3, 203, 410. And the correct answer is 103.
So Draupadi Murmu on August 14 approved 103 gallantry awards for Central Armed Police Force CAPF personnel and these include 4 Kirti Chakra and 18 Shaurya Chakra. तो ये जो है दिया जाएगा और ये 26 जनवरी को जो है नेक्स्ट ईयर आपको दिया जाएगा। तो ये चीज़ इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखिएगा। Now move on to the next question, who has become the new director of Enforcement Directorate? तो this is important question. ED जो है, जो मनी लॉन्ड्रिंग वगैरह पे वर्क करती है, कोई भी उसमें इन्वॉल्व होते हैं तो उसके अगेंस्ट जो है, तो इसके डायरेक्टर कौन बन गए हैं अभी? Ajit Doval, Sanjay Malhotra, Ajay Kumar Sood, Rahul Naveen. And the correct answer is Rahul Naveen. So 1993 batch IRS officer Rahul Naveen has the as the new director of the Enforcement Directorate. तो ईडी के नए डायरेक्टर अपॉइंट किया गया किनको? राहुल नवीन को। Move on to the next question, who has been appointed as the ambassador and permanent representative of India to the United Nation? Important question है, वीवीआई क्वेश्चन है कि इंडिया में जो है, इंडिया के परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव एम्बेसडर यूएन में किनको अपॉइंट किया गया है? अभी न्यूली अपॉइंटेड बहुत इंपॉर्टेंट है। Deepak Sood, Sanjay Nair, Sundar Ram Murthy, Parvathaneni Harish. And the correct answer is Parvathaneni Harish. So he is a 1990 batch Indian foreign officer and he will replace Ruchira Kamboj को ये रिप्लेस करेंगे और अब इंडिया के नए रिप्रेजेंटेटिव बन गए हैं परवाथनेनी हरीश जो है वो बन गए हैं। तो ये याद रखिएगा। United Nation was established on twenty fourth of October 1945 में जो है इसका एस्टैब्लिशमेंट हुआ था। सिक्स इंपॉर्टेंट ऑर्गन्स है यूनाइटेड नेशन के, और जिसमें यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली जो है सबसे इंपॉर्टेंट बॉडी, मतलब सेकंड इंपॉर्टेंट बॉडी है, असेंबली है, और इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? आपको न्यूयॉर्क में मिल जाएगा। Now move on to the next question. Who has been awarded the Grand Collar of the Order of Timor-Leste Award? So this is important question कि Grand Collar of the Order Timor-Leste Award किनको दिया गया है? तिमोर लेस्ते जो है एक तरह का एक कंट्री है जो कि आपको इंडिया के साउथ ईस्ट में मिल जाएगा। तो ये जो है, और इस कंट्री की भी कैपिटल कहाँ है? दिल्ली जो है कैपिटल है। दिल्ली जो प्लेस है वहाँ एक, वही वहाँ की कैपिटल है। और प्रेसिडेंट द्रौपदी मुर्मू जो है किनको दिया गया है? Abhinav Bindra, Draupadi Murmu, P Geetha, Jenny Erpenbeck. And the correct answer is Draupadi Murmu. तो द्रौपदी मुर्मू अभी जो है टूर पे थी, उन्होंने यहाँ विजिट किया था, जिसकी वजह से उनको ये अवार्ड दिया गया है Order of the Timor Leste Grand Collar. और इन्होंने तीन कंट्री विजिट किया अभी, एक तो फिजी, एक न्यूजीलैंड और तिमोर लेस्ते, जहां इनको ये अवार्ड दिया गया तिमोर लेस्ते में। तो these are the important questions from this week for the business GK MBA examination के लिए बहुत इंपॉर्टेंट था। तो इसके साथ ही हम लोग जो है इस वीडियो को यहाँ पे कंक्लूड करेंगे। उससे पहले जो है फिर से अगर आप सेल्फ स्टडी प्रोग्राम के थ्रू जुड़ना चाहते हैं Manoeuvre से, तो आप यहाँ जो है विजिट कर सकते हो, वसई, थाने, दादर, बोरीवली, अंधेरी। अदरवाइज इस नंबर पे कॉल करके आप सारी इन्फॉर्मेशन ले सकते हो ऑनलाइन क्लासेस के रिगार्डिंग। तो विद और वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और शेयर कर दीजिएगा, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। With that we will conclude the video here. Thank you and have a nice day. See you in the next video. Till then good bye.